वाई गुरुजी का खालसा वाई गुरुजी की फतेर आज पंजाब के कोने कोने से आए हुए मेरे भाईयों, बहनों, माताओं, बुजुर्गों, बच्चों आप सब लोगों को मेरा नमस्कार, सब को मेरा प्रणाम, सस्रियकाल मैं देख रहा हूँ, दूर दूर तक, जहां भी नजर जा रही है इतने लोग, इतने लोग, इतने लोग आ जाये हुए हैं, पूरे पंजाब से लोग आये हुए हैं, इतनी भारी संख्या में लोग आये हुए हैं आप सब लोगों को मैं सल्यूट करता हूँ, आप सब लोगों को मैं धन्यवाद करता हूँ कि आप इतनी दूर से चल के इतना समय निकाल के आए, उसके लिए बहुत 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 शुक्रिया आज मैं आपके बीच में पंजाब के किसानों को सलूट करने के लिए आया हूँ दिल्ली से जिस तरह से केंद्र सरकार ने तीन काले कानून पास किये सबसे पहले उसके खिलाफ विरोध में आवाज निकली पंजाब से आवाज निकली सबसे पहले पंजाब के किसानों ने उन तीनों कानूनों की खिलाफत करनी चालू करी पंजाब के अंदर सबसे पहले अंदोलन उठा और वो अंदोलन दिल्ली पहुंचा जो आग पंजाब के अंदर आप लोगों ने लगाई आज वो पूरे देश के अंदर आग लग रही है सारे देश के किसान आज खड़े होगा आप लोगों के साथ आज मैं पंजाब के किसानों को इसलिए सल्यूट करने आया हूँ पंजाब वीरों की धरती है यह आज नहीं सदियों से जब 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 अन्याय हुआ देश के उपर या पंजाब के उपर पंजाब के लोगों ने उसमें लीडर्शिप ली है और इस बार भी तीनों कानूनों के खिलाफ पंजाब के किसानों ने लीडर्शिप ली है मैं सल्यूट करने आया हूँ पंजाब के लोगों को कि अब केवल पंजाब के किसानों का अंदोलन नहीं बना अब ये हर आदमी का हर और बच्चे का अंदोलन बन गया है और केवल पंजाब में नहीं मैं दिल्ली से आया हूँ दिल्ली के घर घर के अंदर ये अंदोलन पहुंच गया है मैं भी सूरत गया था सूरत में आम आदमी पार्टी BJP से 27 सीट जीत गई है BJP के गड़ के अंदर गुजरात BJP का गड़ माना जाता है सूरत में आम आदमी पार्टी पहली बार चुनाव लड़ी और पहली बार में सूरत के अंदर कॉंग्रेस की जीरो आम आदमी पार्टी की 27 सीट आई है तो मैं अभी सूरत गया था सूरत के लोगों ने मेरे को कहा कि सर अगर आप पंजाब जाओ तो पंजाब के लोगों ने को बोल देना पूरे गुजरात के किसान उनके साथ है दिल्ली आपके साथ है गुजरात आपके साथ है थोड़े दिन पहले मेरी ममताब अनर्जी से बात हुई उन्होंने मेरे को कहा कि Western Bengal के सारे किसान आपके साथ है तो ये लोग जो बोलते हैं कि ये आंदोलन तो केवल एक दो राज्जों का अंदोलन है ये एक दो राज्जों का अंदोलन नहीं है ये पूरे देश के किसानों का अंदोलन है और ये केवल देश के किसानों का अंदोलन नहीं है ये हर भारतवासी का अंदोलन है ये हर देश भक्त का अंदोलन है इस देश के रहने वाले बच्चे-बच्चे का अंदोलन है इसके लिए मैं आज पंजाब के लोगों का धन्यव इसा बनके मैंने इस अंदोलन के अंदर भाग लिया और आज उसको मेरे को हरजाना ये हमें परेशान कर रही है मौधी सरकार खूब परेशान कर रही है अब ये हमारी सारी पावर छीनने का कानून लेके आए हैं संसद के अंदर जब पंजाब से किसान दिल्ली की तरफ चले नवंबर के महीने में तो हरियाना के अंदर हर शहर में इनको रोका गया इनके ओपर पानी की बुछारे छोड़ी गई बैरिकेड लगाए गए आसू गैस के गोले छोड़े गए हर जगे इनको रोकने की कोशिश की गई लेकिन पंजाब के किसान का हमानने वाले हैं वो चलते गए चलते गए चलते गए चलते गए सारे अड़चन पार करते हुए इनके बैरिकेड तोड़ते हुए पानी की बुछारे पार करते हुए पंजाब के किसान दिल्ली के बॉर्डर पे पहुंच गए जब किसान दिल्ली के बॉर्डर पे पहुँच गए तो दोस्तों मोधी सरकार ने एक बहुत बड़ा शडिंत्र रचा उन्होंने बहुत बड़ी प्लानिंग करी मोधी सरकार ने प्लानिंग करी कि इन किसानों को दिल्ली आने देते हैं जब ये दिल्ली आ जाएंगे तो नो स्टेडियम नो बड़े बड़े ग्राउंड इन्हों ने प्लानिंग करी मोधी सरकार ने उनको जेल बना देते हैं और उन जेलों के अंदर पंजाब के सारे किसानों को डाल देंगे वहां ये कई महीनों तक पड़े रहेंगे इनका अंदोलन खतम हो जाएगा दोस्तों से अपनी किस्मत अच्छी थी उन स्टेडियम को जेल बनाने की पावर मोधी सरकार को नहीं थी वो हमारी सरकार को थी ये किस्मत ही उपर वाले की कृपा है वायगुरुजी की कृपा है कि स्टेडियम को जेल बनाने की पावर मोधी सरकार की नहीं थी तो मोधी सरकार ने मेरे पास फाइल भेजी कि ये 9 स्टेडियम जेल बनाने हैं मैंने पूछा क्यों बनाने हैं बोले ये जो किसान आ रहे हैं इनको जेल में डालना है तो दोस्तों हमने कहा हम नहीं जेल नहीं बनने देंगे इन्होंने खूब फोन करें मेरे को इन्होंने खूब दवाव डाला खूब प्रेशर डाला लेकिन हम नहीं जुके अभी जर्नेल सिंग ने पढ़के बताया मैंने फाइल पे लिख दिया किसानों का आंदोलन अहिंसक है इनकी मांगे जायज है मोधी सरकार तुरंत इनकी मांगे मान ले और हम इनको जेल नहीं बनने देंगे दिल्ली पुलिस की एरजी हम लोगों ने खारिज कर दी हम लोगों ने कैंसल कर दी ये इतना गुसा हो गए इतना गुसा हो गए मिरसे मोधी सरकार खूब नराज हो गई और उसी का नतीजा है पिछले हफते संसद के अंदर मोधी सरकार कानून लेके आई है कि दिल्ली के अंदर अब से सारी पावर केजरीवाल की नहीं होगी दिल्ली के अंदर अब से सारी पावर मुख्यमंत्री की नहीं होगी सारी पावर गवर्नर की होगी LG की होगी सारे निरने LG लेगा वो हमारी सारी पावर छीनना चाते है उनको लगता है अगली बार जब जेल बनानी पड़ी तो फाइल फिर मुख्य मंत्री के पास नहीं एलजी के पास जाएगी पर दोस्तों चिंता मत करना आपका बड़ा भाई आपका बेटा मैं वहाँ पे लड़ रहा हूँ इन लोगों से छे साल से लड़ रहा हूँ मेरे को पता इन से कैसे लड़ना है इनको कभी किसी हालत में किसानों के खिलाफ कोई अक्शन नहीं लेने देंगे जब तक दिल्ली में मैं हूँ आप किसी बात की चिंता मत करना जब अंदोलन जब बॉर्डर पे किसान आके रुख गए उनकी सेवा करने के लिए हमारे सारे मले जितने मले बैठे हैं पंजाब के सारे मले हमारे MP भगवन तमान साब हमारे दिल्ली के सारे मले दिल्ली के सारे MP सबने वहां जाके सेवादार की तरह सेवा की मैंने सबको बोल दिया वहां जाओगे पार्टी का जंडा नहीं लेके जाना पार्टी की टोपी नहीं पहन के जाना पार्टी का नाम भी नहीं लेना केजरीवाल का नाम भी नहीं लेना सेवादार बनके वाय गुरुजी का नाम लेके किसानों के बीच में जाके सेवा करना इन्होंने सबने जाके रोज सेवा करी और भी बहुत लोगों ने सेवा करी केवल हमने नहीं वहाँ पे और बहुत सारी चत्थे बंदिया है सब लोग ने लंगर लगा रखा है हमने दिल्ली सरकार की तरफ से वहाँ सारब पानी का इंतिजाम करा टॉयलेट का इंतिजाम करा हमने वहाँ पे लंगर का इंतिजाम करा फिर काई बच्चे आये एक दिन मेरे पास बोले हमें अपने पिंड में बात करने में दिक्कत होती है सिगनल कमजोर है हमने वहाँ पे फ्री वाइफाई का इंतजाम करा दिली सरकार की तरह से जो जो हम कर सकते थे हमने किया तो एक दिन अपने अख़बार में पड़ा होगा मैंने सोचा मैं भी सिंगू बार्डर पे जाके किसानों से मिलके आता हूँ जब मैं अपने घर से निकला तो दिली पुलिस ने मेरे को रोक लिया दिली पुलिस मेरे एंडर में नहीं आती दिली के मुख्य मंतरी के अंडर में नहीं आती मेरे को मेरे घर के अंदर नजर बंद कर दिया मेरे को चौबिस घंटे घर से नहीं निकलने दिया ताकि मैं सिंगू बार्डर पे जाके किसानों से ना मिल सकूँ लेकिन दोस्तो मुझे कोई परवा नहीं है ये जो मर्जी अत्याचार करें आप लोगों का लड़ाई आप लोगों की लड़ाई जायज है आप की मांगे जायज है आप सच्चाई के रस्ते पे चल रहे हो अंत्पंत में जीत अपनी होगी इन्होंने अंदोलन को किसानों को बदनाम करने की कोशिश करी कभी कहते हैं खालिस्तानी है कभी कहते है अतंकवादी है कभी कुछ कभी कुछ किसम किसम के इल्जाम लगा है अंदोलन के उपर लेकिन देश की जनता देख रही है इनका एक भी नहीं चली आम आदमी पार्टी ने इनके जितने बीजेपी के नेताओं ने गालियां दी जितने बीजे पी के अगुवों ने हमारे किसानों को गालियां दी आमादमी पार्टी ने इनको बड़े बड़े निताओं के उपर केस करक्द है मुझे पूरे उमीद है यह जितने लोगों ने गालियां दी है एक दिन ये सारे जेल जाएंगे जब आदेश पारित होगा दोस्तों सत्तर साल से इस देश के अंदर किसानों के साथ अन्याय हो रहा है किसानों के साथ ज्यात्ती हो रही है सतर साल से इतनी पार्टी आई लेकिन किसानों को धोखे के लावा कुछ नहीं मिला कभी कोई पार्टी आती है कहती है हम नौकरी देंगे कोई नौकरी नहीं देता कभी कोई पार्टी आती है कहती है हम करजा माफ करेंगे कोई करजा माफ नहीं करता लेकिन दोस्तों ये तीनों कानून जो हैं ये तीनों कानून ऐसे हैं कि अगर ये पाज ये लागू हो गए तो किसानों का कुछ नहीं बचेगा ना उनकी जमीन बचेगी ना उनकी खेती बचेगी ये खेती उठाके बड़े-बड़े पुझी पतियों को इनके जो दोस्त है तीन-चार दोस्त है उनको उठाने की पूरी तर इन्होंने तैयारी कर रखी है आज से चार साल पहले जब पंजाब में चुना हुआ था तो कैप्टेन साहब ने भी बड़े-बड़े वादे किये थे किये थे की नहीं किये थे कैप्टेन साहब ने कहा था स्मार्ट फोन दूँगा जिस-जिस को स्मार्ट फोन मिलिया जरा हाथ खड़ा करके दिखा दो अपना फोन दिखा दो कैप्टेन साहब ने जिस-जिस को स्मार्ट फोन दिया है किसी को नहीं मिला कैप्टेन साब ने कहा था किसानों का लोन माफ करूंगा करजा माफ करूंगा किस का करजा माफ हो गया जरा हाथ खड़ा करके बता दो कैप्टेन साब ने कहा था बुढ़ापा पेंशन धाई जार रुपे महीना करूंगा जितने बुजूर्ग बैठे हैं जिस जिस के धाईजार रुपे हो गए जरा हाथ खड़े करके बता दो कैप्टेन साहब ने कहा था हर घर में नौकरी दूँगा किस-किस को नौकरी मिल गई जरा हाथ खड़े करके बता दो आज ये मैं कार्ड लेके आया हूँ ये कैप्टेन साहब ने ये कार्ड बाटे थे नहीं बाटे थे इस पे लिखा है बेरोजगारी भत्ता कार्ड बेरोजगारी भत्ता कार्ड इस पे लिखा है कैप्टेन ने सौचुकी हर घर एक नौकरी पक्की कैप्टन ने सौचुकी हर घर एक नौकरी पक्की किस-किस को नौकरी मिल गई दोस्तों ये काड कैप्टन साब ने ये काड बीस लाख लोगों के घर में बाटे थे बीस लाख नौजवानों को ये काड दिया था कैप्टेन साब ने कहा था मेरे को वोट दे दो मेरी सरकार बन गई तो मैं नौकरी दूँगा ये कार्ड ले आना कार्ड दिखा के मैं नौकरी दे दूँगा आज पंजाद के योगा उनके घर के चक्कर काट रहे हैं एक आदमी को नौकरी नहीं मिले मेरी आप लोगों से निवेदा ने ये कार्ड ठैकना मत ये कार्ड रख्या रखना रोज सवेरे उठके इस कार्ड को निकाल के देखना ये आपको याद दिलाएगा कि आज से चार साल पहले एक आदमी आपको धोखा दे के वोट दे के चला गया ये कार्ड आपको याद दिलाएगा कि किस तरह से कैप्टेन साब ने आपको जूट बोलके वोट लिया ये कार्ड फैंकना मत अगले एक साल तक रोज सवेरे उठके ये कार्ड देखना मैं आपसे पूछना चाहता हूँ कि अगर कोई आपको धोखा देता है तो आप क्या करते हो उससे बदला लेते हैं कैप्टेन साब ने आपको धोखा दिया एक साल के बाद उनसे बदला लेना है नहीं लेना है लेना है नहीं लेना हाद खड़ा करके बतायो जरा जिसने धोखा दिया पूरे पंजाब को धोखा दिया ना किसी को नौक्री दी, ना किसी को रोजगार दिया, ना किसी को लोन माफ किया, ना किसी की बुढ़ा पर पेंशन लगाई. अभी दो दिन पहले, एक TV चैनल वालों ने दो दिन पहले एक सर्वे किया था, देखा था सर्वे आया था, क्या था सर्वे में? दो दिन पहले उन्होंने सर्वे किया था, कि आज अगर चुनाव हो, तो पंजाब में किसकी सरकार बनेगी? सर्वे में आया है कि पंजाब के लोग कह रहे हैं कि आज अगर चुनाव हो तो पंजाब के अंदर आम आदमी पार्टी की सरकार बनेगी मैं नहीं कह रहा हूँ सर्वे में आया है ABP चैनल वालों ने सर्वे किया है सर्वे के अंदर निकल के आया है कि आम आदमी पार्टी नंबर वन पार्टी आम आदमी पार्टी की सरकार बनेगी तो दोस्तों ये कार्ड संभाल के रखना एक साल के बाद जब आम आदमी पार्टी की सरकार बनेगी जिन जिन लोगों को कैप्टेन ने ये काड़ दिया था उनको आम आदमी पार्टी नौकरी देगी जिन जिन लोगों को कैप्टेन ने ये काड़ दिया था जब तक नौकरी नहीं मिल जाती तब तक आम आदमी पार्टी की सरकार आपको बेरोजगारी भत्ता देगी कैप्टेन साब ने जितने वादे करे एक भी वादा पूरा नहीं किया दिल्ली के अंदर हम भी चुनाव लिड़े थे दिल्ली के अंदर चुनाव के पहले हमने भी वादे करे थे बाई साब एक एक वादा पूरा किया एक एक वादा पूरा किया चुनाव दो दिल्ली में 24 घंटे बिजली आती है कोई पावर कट नहीं लगता 24 घंटे बिजली आती है और बिजली का बिल कितना आता है कि यह मैं देख रहा हूं कई लोगों को यकीन नहीं हो रहा है मैं देख रहा हूं कई लोगों के चेरे फक पड़ेया भी उनको समझ नहीं आ रहा है ऐसे कैसे हो सकता है बिजली का बिल तो दिल्ली के अंदर अगर 24 घंटे बिजली आती है दिल्ली के अंदर जीरो बिजली का बिल आता है पंजाब में बिजली का बिल जीरो होना चाहिए नहीं होना चाहिए ऐसे नहीं होगा जोर से बोलना पड़ेगा हाथ खड़े करके बताओ बिचली का बिल जीरो होना चीए नहीं होना चीए दिल्ली में हो सकता है तो पंजाब में क्यों नहीं हो सकता कौन करेगा कौन सी पार्टी करेगी कौन सी पार्टी करेगी चुनाव के पहले मैंने वादा किया था अपने लोगों को दिल्ली में कि मेरे को वोट दे दो मैं स्कूल अच्छे कर दूँगा आज दिल्ली के सरकारी स्कूल इतने शांदार होगा इतने शांदार होगा हमारे गरीबों के बच्चे इतने शांदार स्कूलों में पढ़ते हैं आज हमारे गरीबों के बच्चे डक्टर बन रहे हैं इंजीनियर बन रहे हैं एड़ोकेट बन रहे हैं मैं आपसे पूछना चाहता हूं पंजाब के स्कूल अच्छे होने चाहिए नहीं होने चाहिए कौन सी पार्टी करेगी कौन सी पार्टी करेगी चुनाब के पहले मैंने दिल्ली के लोगों को कहा था हमको वोट दे दो हम अस्पताल अच्छे कर देंगे आज दिल्ली के हस्पटाल इतने शांदार हैं बाई साब अगर पंद्रा लाख रुपे का भी आपरेशन हो दिल्ली के हस्पटाल में फ्री में होता है एक पैसा नहीं लगता सारी दवाईया मुफ्ट सारे टेस्ट मुफ्ट सारा इलाज मुफ्ट सारे डक्टर मुफ्द और इतने शांदार सरकारी अस्पताल है पंजब में होना चाहिए नहीं होना चाहिए कौन सी पाटी करेगी तो दोस्तो एक साल है एक साल के अंदर अपने को मिलके हम सब लोग गाउं गाउं के अंदर हर पिंड के अंदर हर पिंड में जाएंगे हर महले में जाएंगे हर गली में जाएंगे और आपके साथ मिलके एक नए पंजाब का सपना तयार करेंगे अपने को नया पंजाब बनाना है अपने को खुशाल पंजाब बनाना है अपने को एक ऐसा पंजाब बनाना है जिसमें हर किसान खुशो, हर मजदूर खुशो, जिसमें हर व्यपारी खुशो, हर आड़ती खुशो, जिसमें हर आदमी, हर औरत, हर बच्चा खुशो, जिसमें हर एक को अच्छी शिक्षा मिले, जिसमें हर आदमी को अच्छा इलाज मिले, जिसमें पैसे की तंगी की तो हम सब लोगों को मिलके कैसा पंजाब बनाना है अगले एक साल में हम सब मिलके कैसे पंजाब का सपना तयार करेंगे उसके बाद आमादमी पार्टी की सरकार आएगी और हमके साथ मिलके पंजाब को एक नया पंजाब बनाएंगे खुशाल पंजाब बनाएंगे एक बार फिर से मैं पंजाब के किसानों को कहना चाहता हूं पंजाब के लोगों को कहना चाहता हूं हम तन मन धन पूरी तरह से मैं मेरी पार्टी मेरी सरकार किसानों के साथ है और जब तक ये तीनों कानून मोधी सरकार वापस नहीं लेती हम नहीं चैन से नहीं बेठेंग। बोले सो निहाल।